बार्ड का कहर हमीरपुर में जारी टिकरॉली गाउं में मुख्यमार्ग से संपर्टूटा बार्ड का कहर पूरे देश में विगत कई दिनों से जारी है इस साल हुई रिकॉर्ड बारिश से पानी से मची तबाही साफ तोर पर देखी जा सकती है बारिश अधिक होने से सभी डैम फुल हो चुके हैं लेहाजा पानी को नदियों में छोड़ा जा रहा है दो दिन पहले माता टिला बांच से पांच लाख क्यूसेक पानी बेतवा नदी में छोड़ा गया था जिससे बेतवा अपने उफान पर है और अब बेतवा ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है बेतवा नदी अपने खत्रे के निशान से महज कुछ सेंटीमीटर दूर बह रही है हमीरपुर मुख्यालय से निकली बेतवा ने आसपास के करीब एक दरजन गावो को अपनी चपेत में ले लिया है पीडित लोग पलायन को मजबूर है लोग अपने ही गाउं नहीं जा पा रहे हैं रात में अचानक से पानी बढ़ने से मुख्यालय से सटे टिकरॉली गाउं की में रोड और पुल पर पानी आ गया जिससे लोग नाव के सहारे मोटर साइकल रख कर अपने घरों तक जाने को मजबूर है बाड की आशंका होने से ही सरकार प्रशासन को किसी भी अपातकालीन स्थिती से निपटने की हिदायत देता है लेकिन हमीरपूर का प्रशासन किसी अन्हुनी के इंतेजार में बैठा है मुख्याला इसे सटे टिकरॉली गाउं में मुख्यमार्ग से संपर्ट तूटने पर लोग प्राइवेट नाव में अपनी मोटर साइकल समेथ रास्ता पार करने को मजबूर है अधिक लोग वा भार होने से नाव पलटने का भी डर बना रहता है लेकिन पानी के प्रलय के आगे स्थानिया लोगों की बेबसी को दूर करने के लिए प्रशासन तयार नहीं है इंडिया टॉप न्यूस से समवाद्दाता अतीक खान की खास रिपोर्ट संपर्क मारग है और यह पूल बना हुए इसके उचाहे बहुत कम है और यह बार आने से तुर्ण प्रूब जाता है जिससे दस बारा गाहों ज्यादा प्रभाईद होते हैं और आवागवन बिल्कुर ठब हो जाता है और ज़रूरी काम रिप्टाने के लिए यह 35 किलोमेकर रास्ता ज्याता करना पड़ता है और जो लोग यही से सॉटकोट अप